Hello students, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains की इस प्लैटफॉर्म पर जहां मिलता है आपको बिल्कुली free and quality education मैं शुभम श्रिवास्तव स्वागत करता हूँ आप सभी का class 12th biology NCRT exemplar की series में जहां आज की इस lecture में हम लोग discuss करेंगे अपने chapter number 11, biotechnology principle and processes से long answer type question इस chapter की long answer में हम आ चुके हैं और एक lecture और हमारा इस chapter से बच जाएगा that is case based तो long answer में हम देखेंगे आज की कौन-कौन से सवाल पूछे जा सकते हैं किस तरीके के अगर exam में अगर long answer type question आप से पूछता है इस वाले chapter से तो हम देखेंगे किस तरीके से और chapter की किस वाले पार्ट से उठागर के आप से long answer type questions पूछ रहे जाता है NCRT exemplar ने कुछ questions दिये हैं long answer में जिसे हमें solve करना है उनका answer हमें long करके देना है तो आज हम उन question के साथ deal करेंगे जानेंगे समझेंगे देखेंगे कि किस तरीके से हमें answer करना चाहिए तो एक एक करके हम देखते हैं कि long answer type questions में हमसे कौन-कौन से बहतरीन सवाल पूछे जा रहे हैं तो पहला सवाल हमारे सामने आ चुका है पहला सवाल जो हमारे सामने आया है एक नजर डालते हैं सवाल कहता है कुछ ऐसा कि for the selection of recombinants for the selection of recombinants question को ध्यान से पढ़ना है for the selection of recombinants insertional inactivation of the antibiotic marker क्या है हमारे पास insertional inactivation of antibiotic marker ठीक है इसको क्या किया गया है has been suppressed by insertional inactivation of a marker gene ठीक है तो insertional inactivation of antibiotic marker जो था इसको suppressed किया गया है किसके दौरा तो insertional inactivation of marker gene ठीक है, marker gene coding for a chromogenic substrate, chromogenic substrate मतलब कही ने कहीं कुछ तो color वाला यहाँ पर funda होने वाला है, यहाँ पर क्या होने वाला है, color का funda हमें दिखने वाला है, chromo से हमें समझ में आना चाहिए, ठीक है, इसके पीछे reason है, मतलब कहीं न कहीं कहीं कोशन का है, कि किसी भी recombinant के selection के लिए, पहले insertional inactivation किया जाता था, antibiotic marker का, अब उसके जगा पर यहाँ पर क्या किया गया है, एक ऐसा marker का use हो रहा है, जो chromogenic substrate दे रहा है, सवाल, समझ में आता है, सवाल कहने का मतलब है, कि पहले, पहले जो था, हमने कि antibiotic marker को, हम पहले जादा value कर रहे थे, लेकिन फिर क्या होता है, इसको कर दिया जाता है, suppress, किसके द्वारा, तो यहाँ पर एक ऐसा marker gene है, और यहाँ पर हमें game क्या दिखने वाला है, तो यहाँ पर हमें chromogenic substrate दिखने वाला है, मतलब कहीं न कहीं, color का यहाँ पर, एक game होने वाल इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं, कि यह एक्चुली कहना क्या चाहता है, राइट, दोगों कहना बस इतना सा चाहता है, इस page में complete है, सवाल हमारा था कि किसी भी specific organization selection of recombinants, किसी भी recombinant के selection के लिए, राइट, क्या है, पहले हम यूज करते थे, insertional inactivation of antibiotic marker, यहा activation of enzyme को हमने क्या कहा है, insertional inactivation, तो कहने का मतलब है, यहाँ पर हम बात करें कि इस चीज़ की, तो inactivation of enzyme, पहले antibiotic marker कहा है, यहाँ यूज हो रहा है, इसकी खासियत क्या है, कि it requires two plates having the different antibiotics, मतलब कहने का है कि दो plates चाहिए, तो दो plates से हमें क्या समझ में आ रहा है, कि दो plate का है, दो culture media की यहाँ पर जरूरत है और उसमें अलग-अलग antibiotics की जरूरत है, थिक है, इसमें क्या जरूरत है कि इसमें चाहिए कि दो plate की जरूरत है और अलग-अलग antibiotics की जरूरत है, इसकी बात अगर हम करें तो थोड़ा laborious है, यह थोड़ा laborious है और time कितना लेता है, तो अग यह लेता है, ठीक है, G H T S दो ओवर्नाइट का समय यह लेता है, तो दो ओवर्नाइट आप कहेंगे कि बहुत ज़्यादा टाइम तो नहीं हुआ, दो ओवर्नाइट बहुत लंबा टाइम तो नहीं हुआ, लेकिन यह ज़्यादा है, अगर हम compare करें हम अपने इस वाले पार्ट से किस वाले पार्ट से तो इंसर्शनल लिन अक्टिवेशन ऑफ ए मार्कर जीन कोडिंग फॉरे क्रोमोजेनिक सब्स्ट्रेट मतलब यहां जो कलर की जो कलर के बारे में जो यहां पर गेम होना है अब वो क्या है कि यह प्रोड्यूस करता है कलर को अब यहां पर क्या है तो अगर हम लिखने की कोशिश करते हैं तो हम इस तरीके से आगे चलते हैं तो हम कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं पहला हम क्या यहां परे लिख रहे हैं हमारे पास दो चीज़ां है क्या क्या है तो हमारे पास है एक तरफ है हमारे पास हम देखे तो Antibiotic Marker की कहानी है ठीक है और एक तरफ हमने देखा है किस चिस का तो एक तरफ हमारे पास है दाट इस की Insertional Activation of Marker Gene Coding for Marker Gene है एक तरफ हमारे पास क्या है Marker Gene है Coding for Chromo Genic Substrate अब इसने क्या किया है इस वाले को suppress किया है इसका मतलब है कि कहीं ने कहीं ये फाइदे मंद है इसमें हमें देखना है इसमें हमने देखा कि दो प्लेट्स की जरुरत है मतलब दो मीडिया की यहां पर बात की जा रही है लेकिन इस वाले case में हम देखते हैं तो एक single medium से हमारा काम बन जा रहा है इस वाले की बात करें तो थोड़ा laborious है थोड़ा laborious है अगर इसकी बात करें तो comparatively easier है इस वाले की बात करें तो time जो ये लेता है time taken इसका जो है that is of two overnights दो रात का समय इसमें हमें लग जाएगा लेकिन अगर हम इस वाले में बात करें तो जो हमें time लगने वाला है time ये इसमें हमें क्या कहता है कि एक overnight में मतलब रात एक रात की बात है ये अपना काम complete कर लेता है ठीक है इसमें differentiation differentiation is difficult इसमें differentiate करना difficult है लेकिन अगर हम लग इस वाले में बात करें तो चुकि यहाँ पर color क्या होने से differentiation जो है वो easily हो जाता है क्या होता है differentiation जो है वो easily हमें देखने को मिलता है पहले आप इसको note कर ले पहले आप इसको note कर ले है फिर मागे कि और डिसकस करते हैं तो कहने का मतलब यही था हमारा यहां पे कि इस ओले पार्ट में हमने देखा कि दो मीडियम की जरूरत है जिसमें अलग-अलग अंटि ऑ्टिक्स हैं इस वाले में क्या है कि single यहां पर क्या है कि color के presence में होना है तो मतलब chromogenic compounds है तो produces color in the presence of a chromogenic compound इसमें we can distinguish between the recombinants on a single medium plate तो यहां पर एक single medium है double medium है हम क्यों इसको distinguish कर पा रहे हैं चुकि सा color change हो गया color अलग हो गया है तो अलग color होने से हम easily differentiate कर पा रहे हैं तो कहीं ने कहीं यह ज्यादा और यह एक overnight कहानी थी अगर हम इसके बारे में देखें तो इसके बारे में देखें तो एक overnight की कहानी हमें यहां पर एक overnight की कहानी हमें देखने को यहां पर मिलने वाली है तो किस time कम लग रहा है laborious कम है हमें easily हम distinguish कर पा रहे हैं that is why वही है कि कि किसी भी for specific recognition of selection of recombinant अभी क्या है यह वाला जो है वो ज्यादा परफेक्ट है ज्यादा accurate को आप note कर लो screenshot निकाल लो फिर हम आगे की ओर चलते हैं राइट अब देखें यहां पर यह भी चीज यहां पर लिखता है कि insertional inactivation of antibiotic markers यहां पर वही बात की जारी है जैसा हमारा question था कि insertional inactivation of the antibiotic marker तो एक insertional inactivation of antibiotic marker requires simultaneously plating of two culture वही हमने यहाद जो देखा discuss किया कि दो culture media की जरुरत है और chromogenic और chromogenic inactivation is a short method to distinguish between the transformants and non-transformants और वहीं पर यह जो chromogenic और की जगा एंड होगा तो ज्यादा पर गुड है chromogenic inactivation एक तो short method है short medium है और easily हम distinguish कर पाते हैं transformants और non-transformants के कारण कारण की color change की कहानी है chromogenic inactivation the gene is a gene of interest is inserted in between the chromogenic gene due to the inactivation of the chromogenic gene the recombinant dna would not produce color hence it can be concluded that the colonies produces color are identified as non-transformants तो जिसने color बनाया उसको हमने non-transformants रहा और जिसने color नहीं produce किया उसको हमने transformants कहा तो color कहूने से color के हूने से हमने distinct दोनों की बीच में जो अंतर है वो हमें आसानी से समझ में आ रहा है तो वेरास दे colonies which do not produce the color are transformant colonies तो transformants ने color नहीं बनाया non-transformants ने color बनाया तो हमने दोनों को easily distinguish कर लिया so this is the reason why for the selection of the recombinants insertional inactivation of the antibiotic marker has been suppressed by the insertional inactivation of a marker gene coding for a chromogenic substrate तो यही इसकी कहानी है इसलिए यह जादा perfect है यह जादा accurate है आप इसको भी note कर सकते हो इसको भी आप screenshot निकाल सकते हो तो इस तरीके से हमने अपने कोई डाउट अगर आपके मन में रहे गया हो नहीं समझ में आप comment में बिल्कुल उसको पूछ सकते हैं so यह रहा हमारा पहला सवाल हमारे long answer type question से राइट आगे चलते हैं और discuss करते हैं अपने question number two को की दूसरा सवाल हमसे क्या कहना किया है माइड मैब भी discuss किया ही है डाइडिस की describe the role of agrobacterium tumefaciens मतलब यहां पर आपको एक bacteria दिया गया है इस bacteria को देख करके बहुत सारी चीजे हमें याद आ रही है कि कहीं न कहीं यह plants में tumor वाली चीजे यहां से हम कैसे याद रख सकते हैं तो यहां TUME है तो यहां TUME से tumor भी तो कुछ ऐसी ही शुरू होता है तो वही हम याद रख सकते हैं कि agrobacterium tumefaciens जो है यहीं से हमें tumor वाली चीजें मिलने वाली थी तो कह रहा है कि रोल बताना है agrobacterium tumefaciens का in transforming plant cell यह क्या करता है plant cell के इसके बारे में तो यह bacteria है agrobacterium की बात करें तो यह एक bacteria है यह तो आप clear होना चाहिए ठीक है अब जिस तरीके से कहेंगे कि सर यह तो समझ में आ ही रहा है कि bacteria होना चाहिए लेकिन कई बार ऐसा देखने को जोता है कि bacteria बारे में पूछा गया है क्या काम है तो इसको transforming a plant cell को इस बैक्टेरिया क्या करेगा तो यह बैक्टेरिया करने वाला है कुछ ऐसा कि यह जो इसका जो plant cell है इस plant cell को यह क्या करेगा इस plant cell को यह transform करेगा ठेक है यह इसको करने वाला है ठेक है अब इस अगर बैक्टेरिया की बात करें तो इसको dicots के साथ जादा दोस्ती है dicots के साथ दोस्ती कहने का मतलब है कि अगर हम लोग इसको अगर हम लोग plant के बारे में बात करते हैं तो plants में भी जो हमारे पास angiose pumps हैं इन angiose pumps में हमारे पास monocots monocot भी हैं और हमारे पास क्या हैं हमारे पास dicot भी हैं लेकिन इस bacteria को इस dicot के साथ जादा दोस्ती है इसकी इससे उसको उत्ती दोस्ती नहीं है लेकिन dicot वाले से इसकी गजब की दोस्ती है तो गजब की दोस्ती होने कारण जित्ती जादा दोस्ती होती है उसके नुक्सा ब्यूत नहीं होते हैं कभी-कभी फायदे भी है नुकसान भी है तो इन में दोस्ती है तो यह क्या करता है यह रसे deep on re करता है यह क्या करता है इन में इन फेक्शन क्योत करता है तो亲icky good infection है यह फिर infection bad infection निया good infection ने जो भी है तो यह क्या करता है especially यह dicots के उपर infection create करता है ठीक है यह कुछ basic सी बात है इसके लिए इसके बारे में थोड़ा सा और जानते हैं राइट इसके बारे में थोड़ा सा और जानते हैं अब जैसे यह है हमारे पास ठीक है तो कह रहा है role of agrobacterium tumor faciens in transforming a plant तो इसकी बात करें तो this is a plant pathogenic bacterium यह क्या है यह एक तरीके का plant pathogenic bacterium है pathogenic bacterium है याद करें तो हमें याद आएगा कि it causes tumor called crowns crown girls तो यह क्या करता है भाई साहब यहाँ पर यह tumor कॉस करता है ठीक है और इन ट्यूमर को हम किस नाम से जानते हैं तो क्राउन क्राउन गॉल्स के नाम से हम इने जानते हैं और यह कौन करवा रहा होता है तो यह जो बैक्टेरिया यह करवा रहा होता है ठीक है अब यह ट्यूमर कॉस कर रहा है तो कहीं ने कहीं समझ में आता है तो Tumor Inducing Plasmid है, इस Tumor Inducing Plasmid को हमने किस नाम से पुकारा है, तो हमने इसे Ti Plasmid के नाम से पुकारा है, किस नाम से पुकारा है, Ti Plasmid क्या है, तो Tumor Inducing Plasmid है, तो Ti से Tumor, I से Inducing Plasmid, तो tumor inducing plasmid that is the ti plasmid ti plasmid integrates this segment of dna तो यहाँ पर क्या है हमें देखने को मिलता है कि यह ti plasmid जो है यह ti plasmid क्या करता है integrate करता है किसको तो एक segment of dna यह dna का कोई segment है इसको integrate करता है for example अगर इस वाले reason में यह कहानी होनी है तो इस वाले reason के dna की इस वाले reason को हम लोग tdna के नाम से पुकारेंगे क्या पुकारेंगे इसको इस वाले dna की इस वाले reason को हम लोग tdna के नाम से पुकारेंगे क्योंकि यहाँ पर ti plasmid जो है वो integrate हुआ है तो यहाँ पर क्या हम उसको बोलेंगे tdna TDNA के बारे हम बोले तो into the chromosomal DNA of the host of the plant cell और यह DNA किसका है और यह DNA किसका है तो वो plant cell का है जिस plant cell में इसको जाना है वो dicot plant है यह किसका है यह किसका है तो यह अगर हम बात करी यह किसका है तो यह वो dicot है ये dicot का chromosome जो अगर हम लेके चलें तो इस dicot के chromosome को थोड़ा सा खोलेंगे तो जो हमें इस में से जो DNA निकलेगा उसकी बात की जा रही है तो कहने का मतलब है into chromosomal DNA of its host plant cell ठेक है और तो और इसकी खास बात ये है कि this is natural इसमें इनसानों का किसी तरीके नहीं होता है तो सवाल था है किस तरीकर से ट्राफार्म करता है थो ट्रांसिर्सवार्म करता था कहसा कि ये बैक्टेरिया जो ही infection करना है इसको शरू कहां से होगी कहानी कहानी शरू होगी फॉम देख यहfo Yahya ऐस के पास genetic material chromosome से इसके पास chromosome की को खोलते जाओगे डियने मिलेगा तो डियने के segment को यह पकरता है जहां जाकर कि इस टी आई plasmid का integration होना है और डियने के सेग्मेंट को हमने टी डियने के नाम से बुका रहा है और जैसे ही भाई साहब यह वाला टी आई प्लाजिट टी ऐए plasmid को एसमें घुसेगा तो यहां पर हमें दिख जाएगा जैसे ही यह घुसेगा तो ऐपर मैं हमें यहां पर हमें क्या है इस चिसको हम यह लिखते ह briefly के दिखते हैं-स as well as bad good की बाद बाद में bad की कहा नहीं है कि फिलाल ये infection में क्या करेगा तो इंफेक्शन में ये tumor cause करेगा ठीक है और ये सब कुछ होना है naturally इंसान का किसी भी तरीके से इसमें interfere नहीं है इंसान किसी तरीके से इसमें दखल नहीं दे रहा है that is why हमने इसे क्या गाए natural genetic engineer of plants मतब plants के भी ये कैसे है genetic engineer है इंसानों का तो छोड़ो ये plants के genetic engineer natural genetic engineer इनको हमने कह दिया ठीक है लेकिन जरुरत है कि good infections रहे तो better है bad infections की जरुरत नहीं है तो इसके लिए steps लिए फिर humans ने the molecular biologist कुछ molecular biologist ने क्या किया एक version used किया plasmid का कहता है कि used a version of the plasmid from which the tumor forming genes has been eliminated still delivers gene of interest कहने का मतलब है कि उन्होंने कैसे plasmid को use किया जिसके कारण से जो good चीजें होनी है लेकिन जो bad bad that is about that is of tumor tumor forming जो था gene इसको क्या किया दिया eliminate कर दिया तो tumor forming gene को eliminate करने से at least यह जो crown goals है यह तो नहीं हो रहा था crown goals मतलब that is tumor जो था यह वाला यह तो नहीं हो रहा था लेकिन अभी gene of interest जो है वो deliver हो रहा था तो इस तरीके से agrobacterium tumor fashions जो है वो plant के transformation में मदद करता है information है इसको आप नोट कर सकते हो आप इसको screenshot निकाल सकते हैं इसको आप अपने language में भी लिखके अपने तरीके से लिख सकते हैं right फिलाल आप इसको नोट कर ले फिर हम आगे चलते हैं और discuss करते हैं यह जो हमारे पास है वही यहां कहता है कुछ कि agrobacterium tumor fashions is known to cause infection in the plant plant में इसको infection करना है especially यह बात कर रहा है किसका तो dicots का कहता है कि the ti plasmid of this bacterium इस bacterium का जो ti plasmid है ठीक है इस बाक्टेरिया का यह जो बाक्टेरियम है इसका क्या है तो इसका है कुछ नहीं इसका है simple सा ti plasmid और यह ti plasmid क्या करता है यह क्या कर रहा है tumor formation inside the plant cell और इसका काम यह क्या कर रहा है तो यह tumor का formation करना है tumor को tumor का formation होना है किसमें होना है तो यह tumor का formation होना है plant cell में खुद से होना है इनसानों का किसी तरीके से इसमें दखल अंदाजी नहीं है naturally होना है इसको and has been exploited for cloning the gene the dna of the ti plasmid get incorporated with the host cell अब यहाँ पर यह plant cell है यह plant cell है इसका यह plant cell है plant cell के अंदर जो भी chromosome है chromosome है chromosome के अंदर जो dna है इसकट इस dna का कोई जो एक segment है इस segment में आकर के यह ti plasmid जो है वो infection create करेंगे और फिर उस पार्ट को हम लोग क्या बोलेंगे उस पार्ट को हम लोग t dna के नाम से जानेंगे हाना ti plasmid get incorporated with the host cell host cell और उसके dna में however to is to use it as a vector to the tumor causing agent has been deleted by a molecular biologist तो molecular biologist के तो तूमर वाले पार्ट को delete कर दिया गया है आप इसको note कर सकते है screenshot नेकाल सकते हैं फिर हम चलते हैं अपने question number 3 के तरफ और discuss करते हैं अपने तीसरे सवाल में हमसे क्या पूछा जा रहा है तो आ जाते हम अपने question number 3 के तरफ question number 2 हमने किया है complete आगे चलते हैं अपने question number 3 के तरफ तीसरा सवाल हमारा क्या है देखिए तीसरा सवाल हमारा कुछ डाइग्राम हम यहाँ पर देखने को मिल रहा है किस चीज का डाइग्राम ही है सवाल उठता है दिमाग में question है हमारा की illustrate the design of a bio reactor bio reactor तो यह जो डाइग्राम है भाई यह bio reactor का डाइग्राम है ठीक है design हमसे पूछा है कि bio reactor का design बनाने के लिए तो यह रहा हमारे पास bio reactor का design आपको देख रहा होगा एकस तरफ feeding pump है medium air agitating system sensor probes यह सारी चीजें हैं आप इसको बिलकुल note कर सकते हो आप बिलकुल इसका screenshot निकाल सकते हो आप से exam में अगर पूछे का तो आप यह diagram अगर बनाते हैं इस तरीके से तो आपको number पूरे मिलने वाले हैं ठीक है second part में इसमें कहता है कि highlight the difference between a flask in your laboratory highlight the difference between a flask in your laboratory and a bio reactor which allows cells to grow in a continuous culture system देखिए हमारे पास दो केस है दो केस है एक केस जो हमारे पास है that is of flask in your laboratory तो क्या है flask in your laboratory तो इसको ऐसे ना लिख करके हम सीधा सीधा ऐसे लिख सकते हैं दो केस है एक केस है हमारा lab का lab जो हमारा laboratory है इसमें जो मौजूद है flask है एक हमारे पास ये संसाधन है दूसरा जो केस है हमारे पास that is of कि एक हमारे लार्ज स्केल में चाहिए तो हमें जरूरत है किसकी तो बायो रियाक्टर ठेक है डिफरेंस बिटेन फ्रास के लिबरेटरी बायो रियाक्टर क्यों अब दिखिए दोनों में सकता है दोनों में डिफरेंस किसी आ सकता है कि हम किस चीज को णिफोर जिपने गला सब्सटार्ज के लिए क्या आप यह विजां में बताना है जो को मारे पृत बढ़ए जो हम स्टार्ट करने दारे लाइक हमको लगा है कि कोई सा यहां पर माइक्रोब जो है उसके मदद से हम कुछ बना सकते हैं तो हम उसको क्या करेंगे पहले लैब में बहुत यह स्मॉल मीडियम में लैबोरेटरी में यूज करना चाहेंगे तो फ्लस्क में है तो इनिशेली अगर हम किसी नए चीज़ के ऊपर काम कर रहे हैं अगर R&D के उपर काम चल रहा है ताट इसकी मतलब R&D कहते हैं R&D का मतलब होता है Research and Development तो Research and Development का जब काम चलता है तब हम इस वाले केस में आते हैं जब इस R&D में जब बहुत जब हमें success इधर मिल जाता है जब हमें large scale की जरुद परती है तब हम इस वाले case में आते हैं इस वाले case का मतब clear है कि जो production है वो काफी small quantity में होने वाला है small quantity में होने वाला है ठीक है और इसका मतलब है कि यहाँ पर जो production है वो होगा large large quantity का यहाँ पर production देखने को मिलने वाला है यह दो केसे हमारे पास ठीक है तो यहीं हमें समझ जाना चाहिए कि जब हमें छोटी-छोटी चीजों की जरुरत है तब हम उसको लेबरेटरी में perform करते हैं लेकिन अगर हम इसे commercially अगर हमें इसे export करना है अगर हम इसे commercially export करना है ठीक है तो commercially export करना है तो आप ज़र यह common सी चीज़ है कि इस lab के अंदर मौझूद जो छोटा सा flask है इसमें हम कितना ही बनाएंगे और कितना export करेंगे that is why हम यूज करते हैं bio reactors का यहाँ पर commercially जब production की बात आती है तो करीब करीब 100 से 1000 लीटर का यहाँ पर production हमें देखने को मलता है तो यहाँ पर शायद 1 लीटर भी ना बन रहा हो और यहाँ पर up to 1000 लीटर का production होता है तो commercially हमें bio reactor का हमें यूज करना परता है इसका यह diagram है पहले इसको आप note कर लें फिर इसके बारे में हम discuss करते हैं राइट तो वही चीज यहाँ पर कहता है कुछ ऐसा ठीक है यहाँ पर बात भी जा रही थी लैब की कोई कहते है कि flask is used in a small laboratory skill flask हम कहां use कर रहे है तो it is used in a small laboratory skill testing of culture and testing of culture testing किया गया है culture का testing किया गया है R&D purpose वगरा के लिए मतलब तब हम lab में काम कर सकते हैं and bio reactor is used for the commercial scale production bio reactor को हमने use किया है commercial scale production के लिए flask में हम जाने थे small volume cultures cannot yield appreciable quantities of the products तो मतलब इसमें इतनी small quantity में हमें products मिलने वाला है कि फिर उससे कोई फाइदा नहीं होने को वहीं bio reactor जो है वो large quantity में हमें बन रहा है और हमें it can culture that about volume of hundred two thousand liters 1000-100 liter तक के हमें final yield हमें मिलने वाला है तो यह इन दोनों के बीच में difference था यह इन दोनों के बीच में difference था आप इसको note कर सकते हो आप इसको screen shot ने काल सकते हो right आगे बरते हैं आगे बरते हैं उमीद है कि आपको समझ में आ रही हूं कि कोई doubt आपके मन में रह गया है तो आप उसे बेजी चक पूछ सकते हैं इस छोटे से चाप्टर में long answer की अगर हम बात करें तो आपके लिए that is about magnet brain यह एक ऐसा platform में जहां आपको बिल्कुली free and quality education दिया जाता है बात करें हम cbac English medium की cbac Hindi medium different state boards या फिर हो competitive exams like ntsc cuit and olympiart सबकी तरह तयारी कर आई जाती हैं बिल्कुली free of cost सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे हमारे यूट्यूब के परिशानी हो रही तो आप डाउलूट कर सकते हैं हमारे आप को या फिर आप विजट कर सकते हैं हमारे website www.magnetbrains.com यहां आना है आपको अपने class को चुनना है अपने subject पे जाना है अपने chapter को चुनना है जिस भी lecture में आपको doubt है दिक्कत है पढ़ना है शुरू से पढ़ सकते हैं सारे courses available है ठीक है तो इसे पढ़ते रहे हैं अच्छे marks लाते रहे हैं तो इन्हीं अच्छे बातों के साथ हंस अच्छे मुस्कराते रहे हैं और परते रहे हैं मैगनेट बेस के साथ टाड़ा थैंक्यू बाइबाए